गुरुवार देर रात को जाकर बीबीसी के दिल्ली और मुंबई के दफ्तरों पे जो तीन दिनों से ताबड़तोड़ सर्वे चल रहा था, उसका समापन हुआ। इनकम टैक्स के ऑफिसर्स ने ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के दफ्तरों में घुस के धावा बोला था वैलेंटाइंस डे के दिन पर। उनके दफ्तरों को सील कर दिया गया था। इस सर्वे के दौरान बीबीसी के कई इंप्लॉइज, कई जर्नलिस्ट के फोन्स की छानबीन की गई, कईयों की इंटरोगेशन हुई और कुछ को तो पूरी की पूरी रातें बितानी पड़ी बीबीसी ऑफिस में। कारण बताया जाता है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को सूचना मिली थी कि बीबीसी ने अपने टैक्स रिटर्न्स में कुछ घपला किया है, मुनाफा छुपाया है, ट्रांसफर प्राइसिंग इनवॉइसिंग में कुछ इश्यूज हैं। ये अंग्रेज हमेशा टेढ़ी चाल चलते हैं हमारे खिलाफ, तब भुवन के खिलाफ किया था
Teen Guna Lagan.
और अब मोदी जी के खिलाफ कर रहे हैं, है? ये ऐसी अंट-शंट डॉक्यूमेंट्री बनाकर। लेकिन क्या इस सर्वे का बीबीसी के प्रधानमंत्री मोदी को लेकर Gujarat दंगों पर बनी डॉक्यूमेंट्री से कोई डायरेक्ट लिंक है? अब जैसा कि विपक्ष दावा कर रही है। देखिए, इस बात का कोई ठोस सबूत तो नहीं है, maybe it is a coincidence, और शायद यह भी हो सकता है कि इतने बड़े तीन दिन के सर्वे के बाद बीबीसी के खिलाफ कोई सबूत मिल भी जाए। अगर ऐसा होता है तो क्या बीबीसी को बैन करने का समय आ गया है भारत में? चाइना ने ऑलरेडी बैन करके रखा है और ऐसे मामलों में सत्ता के कर्ता धर्ता चीन को बहुत ऊंचा मानते हैं। ऑलरेडी हिंदू सेना ने सुप्रीम कोर्ट में गुहार लगा के रखी है कि बीबीसी को इंडिया से बाहर निकाल दिया जाए क्योंकि यह चैनल हमारे देश की एकता और अखंडता के खिलाफ है। इस संगठन ने बीबीसी के दफ्तर के सामने प्रदर्शन भी किया। यही नहीं, बीबीसी के और भी बुरे दिन आ सकते हैं क्योंकि पिछले तीन दिनों से बीजेपी के प्रवक्ता और कार्यकर्ता हमें यह बात बार-बार याद दिला रहे हैं कि इंदिरा गांधी ने तो बीबीसी को बैन किया था, हम तो सिर्फ सर्वे कर रहे हैं। हां, गौर करने की बात यह है कि इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी भी लगाई थी, ह्यूमन राइट्स का गला भी घोटा था, जिसके बाद जनता ने उन्हें सड़क पर फेंक दिया था अगले इलेक्शन में। तो एग्जाम्पल कुछ बेहतर भी लिया जा सकता था। लेकिन हां, यह बात तो सही है कि सवाल पूछने के लिए भाई हमारी मीडिया भी है। अगर सवाल पूछना ही है तो अर्नब पूछ सकता है, सुधीर पूछ सकता है, नाविका पूछ सकती है, रूबिका है, हैं? ये नहीं पूछ सकते?
Why don't you get tired? आप थकते क्यों नहीं हैं?
बताइए, क्या हम सवाल पूछने के लिए आत्मनिर्भर नहीं हैं?
सो मच हुआ है, कितना किया है और क्या बचा है।
क्या आजादी के अमृत महोत्सव पर क्या हम बीबीसी से अब आजादी नहीं पा सकते? लेकिन दूसरी तरफ यह भी पक्ष रखा जाता है कि क्या यह सर्वे सरकार का इकलौता ऐसा एक्शन है किसी मीडिया हाउस के खिलाफ, या फिर बीबीसी उस लंबी फहरिस्त का एक छोटा सा हिस्सा है?
जिन्हें ऊँचा बोलने के लिए, तीखा सवाल पूछने के लिए सरकार से फटकार मिलती है। क्या इस सर्वे के चलते हमारी अंतर्राष्ट्रीय छवि बिगड़ेगी? क्या ऐसे ही हम बैन, रेड और हेडलाइंस देते रहेंगे, उसमें देश का निवेश और बाहर से जो टैलेंट आना होता है वो ठंडा पड़ जाएगा, वो मार्केट? क्या ऐसे सर्वे के बाद हम चौड़ से अपने आप को मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहला पाएँगे? क्या बीबीसी सिर्फ प्रोपेगेंडा चला रहा था और सरकार उसका मुंह तोड़ जवाब दे रही है, या फिर सरकार पत्रकारिता का ही गला घोट रही है? जानेंगे आज के स्पेशल एपिसोड में और आपसे पूछेंगे एक अहम सवाल।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
इस बात पे पिछले तीन दिनों से काफी गहमा गहमी रह चुकी है कि बीबीसी पर IT raid नहीं पड़ी है, यह तो सिर्फ एक सर्वे है। सरकार और सरकारी मीडिया का कहना है कि यह एक मामूली सर्वे है क्योंकि बीबीसी ने नोटिस का जवाब नहीं दिया था। उधर सीए से पूछिए, एक्सपर्ट से पूछिए, सबका यही कहना है कि सर्वे तो सिर्फ ऑफिस आवर्स में होता है, रातें नहीं कटती हैं ऑफिस में, बहुत लिमिटेड एक्शन होता है सर्वे में, लोगों का इन डेप्थ इंटेरोगेशन नहीं होता है, सर्वे में ऑफिस के लोगों को कोने में खड़ा नहीं कर दिया जाता है और उनके सारे मोबाइल फोन, कंप्यूटर जब्त कर लिए नहीं जाते हैं। लेकिन मान लेते हैं मान लेते हैं कि यह सिर्फ एक सर्वे था और पहले बड़े सवाल पर आते हैं, इस bbc documentary की जरूरत क्या थी? क्या यह इंडिया पर सोची समझी एक साजिश है? दरअसल क्या है ना, आजकल भारत के झंडे के पीछे बड़े बड़े लोग छिप जाते हैं। रॉबी सिंह को देख लीजिए, अडानी ग्रुप के सीएफओ, ऑस्ट्रेलियन सिटीजन है, लेकिन हिंडनबर्ग रिपोर्ट को भारत पर हमला बताया। आज भारत तो ठीक है, अदानी में आग लगी हुई है। वैसे bbc documentary के टाइमिंग को लेकर सवाल तो उठते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है कि क्या ये उस समय ये डॉक्यूमेंट्री बनाया जा रहा है जब भारत जी ट्वेंटी प्रेसिडेंटशिप की कमान संभाल रहा है, या ये उस समय हो रहा है जब प्रधानमंत्री मोदी हमारे देश को मदर ऑफ डेमोक्रेसी के रूप में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रस्तुत कर रहे हैं, या ये उस समय आ रहा है जब इंग्लैंड और इंडिया के बीच में काफी सिग्निफिकेंट ट्रेड डील साइन हो रहे हैं। तो एक तरफ यह दावा है कि पुरानी बातों को फिर से सामने लाकर भारत की उभरती छवि को खराब करने की कोशिश हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ यह बात भी है कि बीबीसी की जो डॉक्यूमेंट्री है यह पहले बैन करके फिर बीबीसी पे रेड करके, मेरा मतलब बीबीसी पे सर्वे करके हम देश की गरिमा और छवि को और ज्यादा बिगाड़ रहे हैं। अगर bbc documentary आकर चली जाती तब भी शायद इतना बड़ा बखेड़ा खड़ा नहीं होता जितना अब हो गया है। 2024 का चुनाव करीबन एक साल दूर है और विपक्ष का हाल देखकर तो यही लगता है कि कुछ ही महीनों में मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री की कुर्सी पर विराजमान होंगे, शायद इस बार और भी ज्यादा बहुमत से। तो चिंता देश की नहीं है, और वैसे में भी ऐसे नेगेटिव डॉक्यूमेंट्री देख करना पार्टी को फायदा ही मिलता है, कपड़े देखकर पहचान लेने वाला लॉजिक एटसेट्रा एटसेट्रा। चिंता बाहर की हो रही है कि दुनिया की प्रेस हमारे प्रधानमंत्री के बारे में क्या लिख रही है, क्या छाप रही है।
और सवाल यह है कि जिस फॉर्मूले से देसी प्रेस को मुट्ठी में किया गया, कंट्रोल किया गया, क्या उसी फॉर्मूले को इंटरनेशनल प्रेस में लगाया जा सकता है या नहीं? वैसे फॉर the record इस डॉक्यूमेंट्री में ज्यादातर चीजें जो बोली गई थी वो नई एकदम नहीं है। 2002 में नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने इस नतीजे पर वो पहुँच चुकी थी कि Gujarat सरकार नाकाम रही थी Gujarat के लोगों की रक्षा करने में। नीचे लिंक पे मैंने पूरा वेबसाइट लिंक देकर रखा है, पढ़ लीजिएगा ह्यूमन राइट्स रिपोर्ट्स में। लेकिन जिस हिस्से से सरकार खासा नाराज है वो है कॉन्फिडेंशियल यूके गवर्नमेंट रिपोर्ट, जिसके बारे में पहली बार बात हो रही है इस डॉक्यूमेंट्री में, जिसमें उस समय के Gujarat के मुख्यमंत्री मोदी पर कड़े सवाल उठाए गए थे उनके रोल को लेकर, और एक तीखा इंटरव्यू जैक स्ट्रॉ के साथ जो उस समय यूके के फॉरेन सेक्रेटरी थे। इस डॉक्यूमेंट्री को बीबीसी ने इंडिया में ब्रॉडकास्ट भी नहीं किया, लेकिन सरकार ने इमरजेंसी पावर्स का इस्तेमाल करके इसे इंटरनेट, यूट्यूब से भी एकदम हटवा दिया, यह कहकर कि इस डॉक्यूमेंट्री से देश की शांति को खतरा है। इस बात को लेकर विपक्ष में काफी हंगामा हुआ, अंतर्राष्ट्रीय सुर्खियाँ भी बनी और बैन के बावजूद टेलीग्राम और गूगल ड्राइव पर इस डॉक्यूमेंट्री को खूब देखा गया। उसके बाद आया है बीबीसी पर यह रेड। इससे पहले कि मैं आपको बैन, बॉयकॉट, रेड के पॉइंट्स बताऊँ, एक अहम सवाल आपके लिए, जरा देखें तो आपने अपना मन बनाया कि नहीं बनाया है। इस पूरे बीबीसी मसले और सरकार का जो प्रेस के खिलाफ जो रवैया है पिछले कुछ सालों से, उसको देखकर आपको क्या लगता है कि कुछ ही टाइम पर आने वाली 2023 वर्ल्ड फ्रीडम प्रेस रैंकिंग, उसमें क्या भारत की प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 150 रैंक से भी नीचे चले जाएगी? मुझे मालूम है कि आपके पास काफी स्ट्रांग ओपिनियंस हैं, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, बॉलीवुड हो या स्पोर्ट्स की दुनिया की बातें हो। अब आप इन ओपिनियंस के बदले अर्न कर सकते हो rewards via opinion trading platform Probo. Probo पे आप अपने स्किल्स एंड एजुकेटेड नॉलेज को यूज करके अपने ओपिनियंस को यस या नो में शेयर करके इन्वेस्ट कर सकते हैं और सही होने पर आपको कैश रिवॉर्ड मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल, दिमाग लगा के आंसर करना पड़ेगा आपको इसमें कि भाई India versus Australia cricket matches चल रहे हैं, उससे रिलेटेड सवाल, या फिर अगर आप इकोनॉमिक्स में रुचि रखते हैं तो भाई जीडीपी कितने रेट पर बढ़ने वाली है, या फिर अगर एंटरटेनमेंट में शौक रखते हैं तो पठान क्या दंगल को मात दे देगी चाइनीज थिएटर में, चाइनीज बॉक्स ऑफिस में। ऐसे ही वर्ल्ड अफेयर्स, क्लाइमेट कंडीशन या जीके क्वेश्चंस मिलते हैं आपको प्रोबो पे और उस पर आप ट्रेड करके पैसे कमा सकते हैं। तो deshbhakt का सवाल on Probo, Will India fall below 150th rank in the 2023 World Press Freedom Index, जो कि आने ही वाला है कुछ हफ्तों में? अगर आपका ओपिनियन सही निकला तो आप प्रॉफिट कमा सकते हैं, जिसे आप बिना किसी हैसल पेटीएम, गूगल पे या किसी कार्ड से आप विड्रॉ कर सकते हैं। प्रोबो पर 10 मिलियन से ज्यादा लोगों ने अपने स्किल से प्रॉफिट कमाया है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, डाउनलोड कीजिए और एक वेलकम बोनस भी पाइए। तो इस सवाल पर जो कि हमने प्रोबो पे रखा है, उस पर टीम deshbhakt का क्या कहना है? वेल, सरकार ने कहा है कि यह bbc documentary एक Propaganda है, हो भी सकता है। भाई जिस जैक स्ट्रॉ के बूते पर यह bbc documentary उछल रही थी, वो वही इंसान है जिसने टोनी ब्लेयर के कैबिनेट में रहकर Iraq weapons of mass destructions का गुब्बारा फुलाया था और पूरे दुनिया में अपना झूठ परोसा था। तो इस डॉक्यूमेंट्री को डिस्क्रेडिट किया जा सकता था, भाई पॉलिटिक्स है। और यूके में तो बॉब ब्लैकमैन जैसे कंजर्वेटिव एमपी ने BBC documentary को एक हैचेट जॉब बोल के रखा है। Ramy Ranger, member of House of Lords, ने बीबीसी को खत लिखकर यह पूछा कि भाई कोई पाकिस्तानी एम्प्लॉय का हाथ है क्या इस डॉक्यूमेंट्री के पीछे? यहां तक कि इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने कहा है कि वो बीबीसी के डॉक्यूमेंट्री के रवैये से सहमत नहीं है जिस तरीके से नरेंद्र मोदी को उसमें दर्शाया गया है। मोदी की जितनी ऐठ आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है, क्या वो एक डॉक्यूमेंट्री से हिल सकती है? तो भारत दुनिया का एक राइजिंग सुपर पावर है, तीखी टिप्पणियां तो होंगी, स्वाभाविक है। नरेंद्र मोदी जी खुद ये जानते हैं, ये बात मानते हैं और ऐसी टिप्पणियों का स्वागत करते हैं।
लोकतंत्र में मीडिया अगर ताकतवर नहीं होगा तो लोकतंत्र चलेगा नहीं। और ऐसा डरपोक मीडिया देश को नहीं चाहिए, भाग जाने वाला नहीं चाहिए मीडिया। मजबूत मीडिया चाहिए, डर डट करके खड़ा रहे, कितना ही बड़ा तिस्मार खा के राजनेता आया हो तो भी खड़ा रहे, ऐसा मीडिया चाहिए।
अब देखिए, फॉर एग्जांपल Deshbhakt पर हम मेन स्ट्रीम मीडिया पर तीखी टिप्पणी करते हैं, दूसरे यूट्यूब चैनल हमारे ऊपर टिप्पणी करते हैं, तो क्या हम पुलिस के पास चले जाएं, हम कोर्ट के पास चले जाएं, हाय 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 ऐसे कैसे टिप्पणी कर दी? अरे कभी-कभी तो झूठ परोसा जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, आलोचना डेमोक्रेसी का एक हिस्सा है और अगर Propaganda हो रहा है आपके खिलाफ तो उसको डील करने के भी तरीके होते हैं, बैन और रेड तरीका नहीं होता है। हमारी इंटरनेशनल रैंकिंग गिर सकती है क्योंकि मोदी सरकार ऋषि सुनक के बयान और BBC documentary को बैन करके संतुष्ट नहीं रही। उससे भी एक सीधा और उससे भी ज्यादा एक करारा जवाब देना उचित समझा सरकार ने।
Income tax department. IT department से। चलो आप लोग फोन रखो। अरे आराम से तो बात करो भैया।
भाई मेरा सीए एक ही बात कहता है मुझे, जितना भी अकाउंट सीधा रख लो Deshbhakt, IT department एक बार घुसेगी तो कुछ ना कुछ तो निकाल ही लेगी। इंग्लैंड में डॉक्यूमेंट्री बैन करने पर उतनी प्रतिक्रिया नहीं हुई थी जितना इस सर्वे को लेकर हो चुका है। इंग्लैंड में लेबर एमपी क्रिस एलमोर ने कहा है कि इस तरीके से बीबीसी को प्रेशर डालना उन्हें मंजूर नहीं है और अब यूके गवर्नमेंट भी प्रेशर पे आ रही है कि अब उसे कुछ बोलना पड़ेगा इस सिचुएशन के बारे में। क्या बीबीसी ने सच में कुछ घपला किया है? अब यह तो IT cell बताएगी, लेकिन ट्रांसफर प्राइसिंग में घपला, माने एक इंटरनल कंपनी से दूसरे इंटरनल कंपनी में ट्रांसफर कॉस्ट का घपला, वही कंपनीज करती हैं जिनको प्रॉफिट दिखाना होता है, टैक्स बचाना होता है, धांधली करनी होती है। लेकिन बीबीसी एक पब्लिकली फंडेड ऑर्गेनाइजेशन है, पब्लिक इसे फंड करती है ना, इसे प्रॉफिट का उतना प्रेशर है, तो ऐसी धांधली की कोई खास वजह है नहीं बीबीसी के पास। लेकिन छानबीन तो अब पिछले 10 सालों के अकाउंट्स की हो रही है, अगर कुछ पकड़ा गया तो आईटी वाले वसूली लेंगे। लेकिन मान लेते हैं कि ये रेड सर्वे यार जो भी हो, ये एक reaction to the racist propaganda of the BBC था कि मान लेते हैं कि ये बीबीसी ने जानबूझ के किया है, सोची समझी साजिश है, या फिर हमें यह समझना होगा कि हो सकता है बीबीसी ऐसी चीजें हर दूसरे सरकार के साथ करती है, अपने सरकार के साथ भी करती है, पुरानी फितरत है। आइए बीबीसी का इंटरनल रिकॉर्ड देख लेते हैं। 2019 में इलेक्शंस में जीत हासिल करने के बाद बोरिस जॉनसन बीबीसी से बहुत खोराए हुए थे। उन्होंने धमकी दी थी कि बीबीसी की पब्लिक फंडिंग ही बंद करवा देंगे। 2020 में 14 कंजर्वेटिव एमपीज ने बीबीसी के नए डायरेक्टर को चिट्ठी लिखकर बताया कि बीबीसी लेफ्ट विंग बायस है, उनकी रिपोर्ट इंग्लैंड के अंदर ही ठीक नहीं है। उधर लेफ्ट वालों का कहना है कि जो इंग्लैंड में कंजर्वेटिव्स हैं वो बीबीसी पर राज कर रहे हैं। क्रिस पैटन जो चेयरमैन रह चुके हैं बीबीसी ट्रस्ट के 2011 से 14 तक, वो खुद कंजर्वेटिव कैबिनेट मेंबर रह चुके हैं और बीबीसी के प्राइम टाइम शोज के एंकर्स राइट विंग से सीधे तरीके से जुड़े हुए हैं। तो आलोचना तो दोनों तरफ से हो रही है। लेकिन एक बात है, हमारे प्रधानमंत्री की बात छोड़ो, बीबीसी तो अपने प्रधानमंत्री को नहीं बख्शती है।
Were you registered with a private GP and are you still?
Yeah, but, but my, my dad was a doctor. I grew up in an NHS family. My, my, no, but I mean, I, I, I've made it.
Wasn't, wasn't my question. It's really straightforward. Were you registered with a private GP and are you
The country was already in a state of recession. Another says, how can we ever trust the Conservatives with our economy again? And Lydia says, are you ashamed of what you've done? Are you?
Because there are plenty of people, even in the Conservative Party, who worry that you do not stick to what you promise. People worry that you're just a bit scrappy with the truth, or you almost seem sometimes to enjoy offending people.
यार कौन बात करता है अपने प्रधानमंत्री से ऐसे, हैं? ये कैसी पत्रकारिता है? कोई टॉनिक नहीं है, कोई आम नहीं, कोई बटुआ नहीं, रडार नहीं है, धमाधम इंटेरोगेशन चल रहा है, हैं? कोई कोई सभ्यता ही नहीं है। अरे इतने साल हो गए इंग्लैंड दुनिया पर राज कर लिए, अपने प्रेस को काबू में नहीं कर पाए। बताइए, bhakt banerjee को भेज देते हैं यहां से, दो दिन में बीबीसी को टाइट कर देगा। और ब्रिटेन ने जो अपनी दूसरी आजादी पाई, माने ब्रेक्सिट, उसके खिलाफ भी बीबीसी काफी हद तक था। अरे अपने रॉयल फैमिली तक को तो बख्शा नहीं, उस पर भी डॉक्यूमेंट्री और रिपोर्टिंग करते रहे इन लोग। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी मोदी ही नहीं, बीबीसी ने डॉक्यूमेंट्रीज दूसरे वर्ल्ड लीडर्स पर भी बनाई हैं, जैसे Donald Trump, Bolsonaro, Viktor Orban, Erdogan. और ये डॉक्यूमेंट्रीज हार्ड हिटिंग होती हैं क्योंकि बीबीसी को गोदी में बैठने का कोई खास शौक नहीं है। आज के डेट में चाइना ने बीबीसी को इसी पत्रकारिता के चलते बैन करके रखा है। और इंटरेस्टिंगली पिछले साल अफ्रीका के बुरुंडी, जिसका कोई खास डेमोक्रेटिक रिकॉर्ड नहीं है, उन्होंने तीन साल बाद बीबीसी पर बैन हटा दिया। हम अभी बैन लगाना चाहते हैं। अगर ये पूरा रेड सर्वे बैन का सिलसिला बीबीसी पर इकलौता होता तो बात में दम होती, लेकिन पिछले कुछ सालों से इन घटनाओं को देखकर ऐसा लगता है कि पूरी की पूरी दुनिया या तो हमारे ऊपर प्रोपेगेंडा चला रही है या तो हमारी सरकार दुनिया का सच नहीं सुनना चाहती है। New York Times, Washington Post, Guardian, Time magazine, सब के सब नेगेटिव रिपोर्टिंग कर रहे हैं हमारे खिलाफ। तो जाहिर सी बात है इनका मुंह भी वैसे ही बंद किया जाए जैसा अपने देश के प्रेस को बंद किया था। अगर पूरा पोथा खोलकर बैठ गया तो बहुत लंबा एपिसोड बन जाएगा, लेकिन संक्षिप्त में बताने की कोशिश करूंगा कि देखिए कितने लोग हैं, कितने संगठन हैं जो एंटी इंडिया है। न्यूज क्लिक पर 2021 में छापा पड़ा, कई दिनों तक रेड चली। दैनिक भास्कर पर रेड पड़ी, कोविड काल में कुछ ज्यादा ही पत्रकारिता कर दी उन लोगों ने। क्विंट और न्यूज मिनट जैसे प्रसिद्ध वेब पोर्टल्स पर भी छापा पड़ा, डेटा कॉपी किया गया, सारा इंटेरोगेशन हुआ। वायर के दफ्तर और वायर के एडिटर्स के घर तक पर छापा पड़ा। भारत समाचार और न्यूज लॉन्ड्री के यहां भी रेड पड़ी, क्योंकि कहा जाता है कि उनकी एडिटर्स जो हैं उनकी रीढ़ की हड्डी थोड़ी ज्यादा ही सीधी थी। अब तो आलम यह है कि लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं अरे देशभक्त तुमने कोई साठगांठ करके रखी है सरकार के साथ, तुम्हारे यहां तो रेड नहीं पड़ी, तुम्हारी तो हैसियत ही नहीं है। अब बताइए,
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या?
वैसे ये लिस्ट बहुत छोटी है और उन लोगों की है जिन्होंने जानबूझकर सरकार की फ्रेंडली वार्निंग और उनकी चेतावनी नहीं सुनी। हम्म, हमने भी नहीं सुनी। लेकिन देश में आज हर दूसरे दिन कोई ना कोई रेड हो रहा है, लेकिन इन रेड से निकलता क्या है ये किसी को पता नहीं, ना फिक्र है किसी को। कश्मीर ले लीजिए, उत्तर प्रदेश ले लीजिए, देश में कई ऐसे जगह हैं जहां पत्रकार सालों जेल में सड़ रहे हैं। विपक्ष सवाल पूछता नहीं है, जनता को घंटा फर्क पड़ता नहीं है। उधर हमारे देश में सोशल मीडिया कंपनीज ने घुटने टेक दिए हैं, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम। अब जाहिर सी बात है कि अगला नंबर इंटरनेशनल प्रेस का आ चुका है, चाहे वो वॉशिंगटन पोस्ट हो, बीबीसी हो, टाइम मैगजीन हो या सीएनएन। साथ ही साथ पिछले कुछ सालों में ग्रीन पीस आउट, अरे पर्यावरण पर सवाल पूछने के लिए कोई है ही नहीं अब। एमनेस्टी आउट, अरे भैया एमनेस्टी इंटरनेशनल नहीं होगा तो ह्यूमन राइट्स कोई इशू नहीं है देश में। एनजीओ की फंडिंग बंद, एक्टिविस्ट का मुंह पे ताला, सिविल राइट ग्रुप की वाट लगा के रखी है। लेकिन जिस इंदिरा गांधी का उदाहरण बीजेपी आज दे रही है, उसी इंदिरा गांधी को बाद में समझ में आया कि जिस हथकंडे से डोमेस्टिक प्रेस को तो चाटुकार बना दिया, उसी तरीके से इंटरनेशनल प्रेस को नहीं दबा पाई वो। इनफैक्ट कांग्रेस की इमरजेंसी के बारे में इंटरनेशनल प्रेस ने ही खूब लिखा। और अंत में इमरजेंसी खत्म होने के बाद इंदिरा गांधी ने बीबीसी को वापस बुलाया इंडिया और तमाम दुनिया भर के पत्रकारों को इंटरव्यू भी दिया, जिससे उनकी तानाशाह वाली इमेज थोड़ी सी सुधर जाए। अब देखना यह है कि मोदी सरकार इंदिरा गांधी से सीखती है या फिर उन्हीं की तरह भारत को तानाशाही की तरफ ले जाती है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
Thanks to our partners Probo for making this episode possible. Probo app का मैंने लिंक नीचे दिया हुआ है, ऐप डाउनलोड करके सवाल जरूर जवाब दीजिएगा कि इस बार क्या 150th रैंक से भी नीचे निकलेंगे हम इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में।